हेलो दोस्तों, सो हम ये हमारी Paper 2 की सीरीज़ फिर से रीस्टार्ट कर रहे हैं। इसमें हमने अभी तक मई 2024 तक के टॉपिक्स देख लिए थे। सो इस वीडियो में हम जून से स्टार्ट करेंगे। अगर हम बात करते हैं capf AC 2025 examination के लिए, तो जून या जुलाई के बाद से आपके Important Topics हो जाएंगे। सो इस जून वाले मंथ में कुछ रेलेवेंट टॉपिक्स थे जो कि आपके लिए एग्ज़ाम के लिए रेलेवेंट हो सकते हैं, इस कारण से इस वीडियो में हम डिस्कशन उसकी कर रहे होंगे। इससे पहले हमने मई तक का कर लिया है, बट वो उतना आपके लिए रेलिवेंट नहीं है। आज से जो सीरीज स्टार्ट हो रही है वो आपके capf 2025 examination के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। अब बात कर लेते हैं थोड़ा सा, क्योंकि मुझे पता है कमेंट सेक्शन में कुछ लोग आएंगे, तो उससे पहले ही मैं बात कर लेता हूँ कि डेफिनेटली मैं ये जानता हूँ, सिंस पेपर मैंने भी देखा है कि 2024 के एग्जामिनेशन में उतना रेलिवेंट नहीं था। हाँ, कुछ कुछ क्वेश्चंस में थी रेलेवेंस, बट हाँ जैसे 2023 में था, लाइक 2023 में on and around 80% of the topics जो थे वो Vision IAS से आराम से डायरेक्टली आ रहे थे। ठीक है, थोड़ा बहुत एप्लीकेशन कर लेते तो 100% क्वेश्चंस कर सकते थे, बट वो चीज़ 2024 में नहीं था। दो तीन क्वेश्चन में थे, एक में आ, फुल था, मतलब पूरा क्वेश्चन था, बाकी एक दो में छोटे छोटे रेफरेंसेस थे। बट बाकी क्वेश्चंस में आपको, क्योंकि वो थोड़ा सा जो आपके जीएस का सेगमेंट आप करते हैं, ट्राइबल रेजिस्टेंस हो गया या ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट हो गया, ये सारे तरह के टॉपिक्स वो वहाँ से थे, तो इस कारण से यहाँ से कम क्वेश्चंस देखने के लिए मिले थे। बट इसका मतलब ये नहीं है कि चीज़ें 2025 में भी सेम रहेगी। इसका सबसे बड़ा एग्जांपल है सी सिविल सर्विसेज का पेपर। आप 2023 का पेपर देखिए कितना अनऑर्थोडॉक्स पेपर था, लेकिन वहीं पर अगर हम 2025 देख 2024 का पेपर देखते हैं तो कम्प्लीटली अलग है। तो किसी एक साल के पेपर से हम चीज़ों को एनालाइज नहीं कर सकते। मैं यहाँ बिल्कुल नहीं कह रहा हूँ कि चीज़ों को बदलना नहीं चाहिए, 2024 का पेपर को देख के डेफिनेटली बदलना चाहिए, बट कंप्लीट चेंज नहीं करना चाहिए। ये एक वाइज strategy होती है, कंप्लीट चेंज कर देना एक वाइज डिसीजन नहीं होता। तो जितनी भी चीज़ें रिक्वायरमेंट होंगी चेंज करने के लिए वो चीज़ें हम भी करेंगे, चाहे वो हमारे प्रोग्राम्स हो या फ्री सीरीज़ हो, सभी में हम करने की कोशिश करेंगे। आ, तो क्योंकि कोई भी, जैसे अगर हम भी आपको गाइडेंस प्रोवाइड कर रहे हैं या कोई भी प्रोवाइड कर रहे हैं, तो वो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के ही बेसिस पे करते हैं, बिकॉज कैसा क्वेश्चंस आ रहे हैं और सिलेबस के बेसिस पे, ठीक है, तो उसी के बेसिस पर हम चीज़ों को करवा पा रहे होते हैं। तो इस कारण से उन चीज़ों को हम भी कंसिडर में लेते हुए आगे के सीरीज़ में इन सभी चीज़ों को अपडेट करेंगे। सो, आज इस सीरीज़ में हम स्टार्ट कर रहे हैं Vision IAS की। Vision IAS की मैगज़ीन आपकी करंट अफेयर की मैगज़ीन होती है, जिसमें वन मंथ के जितने भी करंट इश्यूज़ इंपॉर्टेंट होते हैं वो रहते हैं। बट ये मैगज़ीन सिविल सर्विसेज के लिए होती है। आपके capf के लिए कुछ ही आर्टिकल्स जो होते हैं वो रेलिवेंट होते हैं, तो हम सिर्फ उन रेलिवेंट आर्टिकल्स को ही इसमें देखते हैं, ठीक है। सो हम स्टार्ट करते हैं देन फिर से।
सो uh, सबसे पहले अगर हम पॉलिटी एंड गवर्नेंस को देखते हैं तो पॉलिटी एंड गवर्नेंस में पहला टॉपिक जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है वो कोएलिशन गवर्नमेंट। इस तरह के टॉपिक पे आमतौर पे डायरेक्ट आर्गूमेंट आने के चांसेस होते हैं, तो इस कारण से आपको इसे अच्छे से प्रिपेयर करने की ज़रूरत है। देखिए फिर से मैं आपको समझा रहा हूँ, यहाँ पर टॉपिक डिस्कस करने का मतलब ये नहीं होता कि हाँ आपको ये एज इट इज़ टॉपिक आ जाए, आ जाए तो ठीक है, जैसे 2023 में आया ही था, बट इसका मकसद ये होता है कि जो आपके capf AC के लिए रेलिवेंट जून मंथ के करंट इश्यूज थे उन पे आपका कमांड होना चाहिए। लाइक कोएलिशन गवर्नमेंट है तो आपको उसके पॉजिटिव साइड नेगेटिव साइड पता हो, ताकि क्वेश्चन अगर उससे रिलेटेड आ जाए तो भी आपके पास पॉइंट हो, अवेयरनेस हो, आप लिख पाएँ। क्योंकि एट दी एंड देखिए अगर Paper 2 की बात करते हैं तो कंटेंट, कंटेंट के बाद आपका आता है ब्रेनस्टॉर्मिंग और ब्रेनस्टॉर्मिंग के बाद आती है प्रैक्टिस। तो ब्रेनस्टॉर्मिंग आप करें या प्रैक्टिस करें उसके लिए कंटेंट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बेस तो यहीं से बननी है। तो कंटेंट अगर नहीं होगा तो आप क्या ब्रेनस्टॉर्म करेंगे, क्या आप, प्रैक्टिस करेंगे, क्योंकि ब्रेनस्टॉर्मिंग में भी थॉट प्रोसेस आपको डेवलप करना है, तो थॉट प्रोसेस तो कंटेंट में ही आएगा। अगर आपके पास कंटेंट ही नहीं है तो आप सोचेंगे क्या, तो इस कारण से आपको ये अच्छे से करना है। तो कोएलिशन गवर्नमेंट, इसके बाद अगर एक डायरेक्ट रेलिवेंस की टॉपिक हम देखते हैं तो वो है online misinformation. This is very very important topic, तो इसको आपको अच्छे से करने की ज़रूरत है। एक छोटा सा आप रेफरेंस पॉइंट ऑफ व्यू से डिमांड ऑफ न्यू स्टेट देख सकते हैं, बट उसकी रेलिवेंस कम रहेगी, तो आप ये दो टॉपिक करें अच्छे से अपने capf के लिए, coalition government and your online misinformation, ठीक है। फिर इसके बाद हम आ जाते हैं आईआर में। तो आईआर में हमें पता है कि जो क्वेश्चंस हैं वो आमतौर पे इंडिया सेंट्रिक आती हैं, तो इंडिया में भी दो स्पीयर में हमें क्वेश्चंस देखने के लिए मिलते हैं। एक तो इंडिया के रिलेशन से रिलेटेड और एक इंडिया का क्या रोल रह सकता है ग्लोबल न्यू ऑर्डर में या ग्लोबल ऑर्डर में, या फिर जो अभी फॉर एग्जांपल सिचुएशंस चल रही हैं ग्लोब में या वर्ल्ड में, तो उस पर क्या रह सकता है, तो उस तरह के क्वेश्चंस बनते हैं। तो इसमें अगर हम पहला ही देखें जैसे इंडिया ग्लोबल पीस मेकर, तो इस तरह के टॉपिक्स पूछे जाते हैं। बाकी आपके रिलेशंस वाले आएंगे जैसे कि इंडिया बांग्लादेश हो गया, इंडिया फ्रांस हो गया, इंडिया यूरेशिया हो गया, इंडिया जापान हो गया, तो इनको आपको देखना है। तो जो भी आपके रिलेशंस वाले हैं वो टॉपिक देखेंगे और इंडिया ग्लोबल पीस मेकर देखेंगे। वैसे अगर आप देखें तो इसका थोड़ा बहुत रेफरेंस अगर आपने अच्छे से इस टॉपिक को कर रखा होता तो आप यहाँ 2024 के पेपर में भी यहाँ से कंटेंट यूज़ कर सकते थे। मैं ये नहीं कह रहा कि डायरेक्ट यही टॉपिक आया था, बट यहाँ का कंटेंट आप यूज़ करके लिख सकते थे, ठीक है, एक एस्से में। इसके बाद अगर हम आ जाते हैं इकनॉमी वाले में, तो इकनॉमी में अगर हम देखते हैं तो जो इंपॉर्टेंट आपका है, सबसे इंपॉर्टेंट है वो है आपका इंडियन रेलवे सेफ्टी। इससे आपको रिपोर्ट आने के चांसेस रहते हैं इस तरह के टॉपिक्स पे, और अभी जो रिसेंट आप देखेंगे तो ये थोड़ा सा और स्ट्रेंथन होगा टॉपिक, तो इस कारण से इंडियन रेलवे सेफ्टी जो है वो आपको अच्छे से करना है।
एक और टॉपिक है जिसकी डायरेक्ट रेलिवेंस आपको नहीं दिखेगी, बट इस तरह के टॉपिक्स अब बन रहे हैं। जिस तरह का अनकन्वेंशनल पेपर होगा थोड़ा सा, तो इस तरह की टॉपिक्स के रेलिवेंस बहुत बढ़ जाती है, बिकॉज इससे जो कंटेंट मिलता है ना बहुत ज़्यादा आप इनरिचिंग में यूज़ कर सकते हैं, वो है bridging the global workforce gap, ठीक है। इससे रिलेटेड ही अगर आपने थोड़ा बहुत देखा हो तो एक आपका आर्गूमेंट भी आया था, मैं ये नहीं कह रहा डायरेक्ट आया था, बट इसी तरह का आपका आया था अनपेड लेबर से रिलेटेड। तो अगर आप थोड़ा बहुत इस तरह के टॉपिक्स करते हैं तो आपकी थिंकिंग ब्रॉड होती है। जब वो होती है तो आप जो थोड़े से अनकन्वेंशनल टॉपिक या उससे थोड़ा बहुत रिलेटेड ही इधर उधर के टॉपिक आ जाते हैं तो आप लिख पाते हैं। तो ये चीज़ आप कर सकते हैं। जैसे इसी पेपर में मैंने आपको दिखा दिया है अभी तक कि दो आपके 2024 के पेपर में रेलिवेंस तो थी यहाँ से। इसके बाद अगर हम आगे आ जाते हैं तो इसके बाद हम सिक्योरिटी में आ जाते हैं। तो सिक्योरिटी में आप देखेंगे कि नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी, ठीक है, इसी से थोड़ा मिलता जुलता आपका सेकंड एसे भी था, आ, तो वो चीज़ है। तो इसमें जैसे अब why do we need a national security strategy, तो ये इसमें जो पॉइंट्स हैं ना वो काफ़ी रेलिवेंट है, तो इस कारण से इसको आपको अच्छे से करना है। इसके अलावा साइबर स्पेस वाला तो आपने देखा था 2023 में भी पेपर में क्वेश्चन आया था। तो ये बेसिकली सीडीएस ने जो हैं उन्होंने ये जॉइंट डॉक्ट्रिन निकाली है, तो यहाँ से आपको पॉइंट्स मिल जाएंगे। एज इट इज़ तो पूरा कंटेंट नहीं है, बट हाँ यहाँ से पॉइंट्स मिल जाएंगे, इस कारण से आपको ये करना है। तो ये दो टॉपिक्स आपको करने हैं। इसके बाद हम एनवायरनमेंट में आ जाते हैं। तो एनवायरनमेंट में आ, मेरी एक्सपेक्टेशन थी कि हिमालयन इकोसिस्टम वनरेबिलिटी इन सभी से आएंगी, बट उन्होंने क्या किया कि जैसे उत्तराखंड फॉरेस्ट फायर था तो वहाँ से उन्होंने फॉरेस्ट उठाया, और फॉरेस्ट को भी उन्हें पता था कि फॉरेस्ट हो सकता है मे बी कोई प्रिपेयर कर ले, तो उसको और थोड़ा स्पेसिफाई कर दिया कि ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट की इंपॉर्टेंस बता दीजिए। तो इस तरह से क्वेश्चंस पूछे गए थे, ठीक है। आ, सो आपको जैसे इंडियन हिमालयन रीजन है तो इसको आपको थोड़ा सा अच्छे से करने की ज़रूरत है, ठीक है। सो ये आपका टॉपिक हो गया। इसके बाद अगर हम आ जाते हैं सोशल इश्यूज़ में, तो सोशल इश्यूज़ में जो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक आपका बनेगा वो है फॉलिंग पब्लिक पब्लिक एग्ज़ाम सिस्टम, ठीक है। इसी में हमने एक और देखा था unfair means in the public exam और कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स, तो यहीं पर आप रिलेट करके जब ये कंटेंट बनाएंगे तो इसको भी इंक्लूड कर सकते हैं। इसके बाद अगर हम आ जाते हैं इधर, देखिए इसमें जो छोटे छोटे रिपोर्ट्स होते हैं जैसे चाइल्ड लेबर हो गया या ग्लोबल फूड पॉलिसी हो गया, तो ये सब थोड़ा बहुत देख लिया कीजिए, कंटेंट यहाँ से ले लिया कीजिए, जैसे चाइल्ड न्यूट्रिशन रिपोर्ट हो गया, ये सब। इसके बाद साइंस एंड टेक में आते हैं, तो साइंस एंड टेक में दो टॉपिक्स आपको करने हैं, आउटर स्पेस गवर्नेंस और फिर ट्रांस फैट एलिमिनेशन। ये दो टॉपिक्स आपके काफ़ी अच्छे हैं और इनको आपको अच्छे से करना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा अगर हम आ जाते हैं कल्चर में, तो एक नालंदा यूनिवर्सिटी है, वो आपको करना चाहिए। देखिए डायरेक्ट बहुत कम चांसेस पूछे जाएंगे, बट आपको कर लेना चाहिए। इसके बाद अगर हम इथिक्स में आ जाते हैं तो इथिक्स में आप देखेंगे इथिक्स ऑफ विसल ब्लोइंग हो गया ये, और frauds in the civil services examination, आपको पता होगा ये कितना ज़्यादा न्यूज़ में था।
तो इसे आप कर सकते हैं। स्कीम तो हर हाल में करनी चाहिए, तो स्कीम आप देख सकते हैं, ठीक है। बाकी अगर हम बात करते हैं तो ये सारे आपके Important Topics हो गए जो मैंने आपको बता दिए। रिपीट मैं नहीं करूँगा क्योंकि वीडियो ऐसी ही, क्योंकि फर्स्ट वीडियो थी तो थोड़ी बहुत एक्सप्लेनेशन करनी थी चीज़ों को, तो इस कारण से आप इसे दोबारा देख सकते हैं। मैंने सारे टॉपिक्स को कर दिया है। बाकी paper one point of view से मैं बता देता हूँ, जैसे प्लेसेस इन न्यूज़ है तो ये थोड़ा बहुत आप देख सकते हैं। यहाँ पर जैसे स्वामी विवेकानंद ये सब है वो, इसमें एक, अ, सिक्योरिटी वाले पार्ट में जैसे फॉर एग्जांपल ये सारे आपके आते हैं, रुद्रम टू हो गया, ये सब प्रोजेक्ट ट्वेंटी एट, तो ये सारी चीज़ें आप देखें। ये आपके एक्सरसाइजेज इन न्यूज़ हो गए या javelin anti tank weapon system है, तो ये सारे आप कर सकते हैं, ठीक है। सो हमने ये सारे टॉपिक्स देख लिए हैं, मैं जल्दी जल्दी बता देता हूँ, ठीक है। कोलिशन गवर्नमेंट हो गया, ऑनलाइन मिस इन्फॉर्मेशन हो गया, इंडिया ग्लोबल पीस मेकर हो गया, उसके बाद India Bangladesh relation, India France relation, India Eurasia relation, India Japan relation हो गया। इकोनॉमी में bridging the global workforce gap और इंडियन रेलवे सेफ्टी हो गया। और फिर हम, अ, सिक्योरिटी में जाएंगे तो एक टॉपिक था नेशनल सिक्योरिटी से रिलेटेड, तो वो आपका हो गया। इसके बाद फिर इंडियन हिमालयन रीजन हो गया। इसके बाद जो सोशल इश्यूज़ में आ जाएंगे तो failing the public exam, uh, system हो जाएगा। इसके बाद अगर हम साइंस एंड टेक में आते हैं तो दो आपका टॉपिक इंपॉर्टेंट है जो आपको करना चाहिए, एक ट्रांसफैट एलिमिनेशन से रिगार्डिंग है, दूसरा आउटर, अ, स्पेस गवर्नेंस हो गया। कल्चर में आपका नालंदा यूनिवर्सिटी, एथिक्स में दो हैं आपके, वो दोनों आपको करने हैं, ठीक है। तो ओवरऑल हमने सारे ही टॉपिक्स को बहुत ही अच्छे से देख लिया है, ठीक है। बाकी हाँ, एक चीज़ और इंपॉर्टेंट है कि रिगार्डिंग आवर ऐप, तो ये हमारी ऐप है Incredible Abhishek, ठीक है। सिंपली आप जाइए और गूगल प्ले स्टोर पे सर्च कर सकते हैं Incredible Abhishek और इसे आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। इसमें, अ, डाउनलोड करने के बाद मैं आपको बताता हूँ कि लास्ट, अ, इधर आपको कॉर्नर में थ्री आइकन्स दिखेंगे, उसमें फ्री मटेरियल्स का टैब है, उसमें जाइए, वीडियो सेक्शन है, डॉक्यूमेंट सेक्शन है और आपका टेस्ट सेक्शन है, हर में आपको फ्री कंटेंट काफ़ी सारे मिलेंगे, तो जो आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल होंगे, ठीक है। So I hope this video was helpful for you. मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you and have a nice day.